Good evening friends, welcome to koundal views YouTube channel. स्वागत है आपका मेरी आज की इस न्यू वीडियो में। और आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Food Corporation of India की तरफ से निकाली गई जॉब अपडेट के बारे में। Food Corporation of India की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट किया गया है वॉचमैन की पोस्ट के लिए, जिसके लिए एट्थ पास अप्लाई कर सकते हैं। सारा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में किस तरीके से फॉर्म को अप्लाई करना है, उसके अलावा सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, सारा डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक वॉच करें और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो इसी के साथ में आज की इस वीडियो को करते हैं शुरू। बात करें यहाँ पे इनके ऑफिशियल नोटिस की, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये Food Corporation of India की तरफ से निकाला गया ऑफिशियल नोटिस है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। रिक्रूटमेंट नोटिस आपका नंबर आपको यहाँ पे दिया गया है, Punjab recruitment for the post of watchman के लिए निकाला गया है। इसमें जो आपकी वैकेंसीज निकाली गई हैं, प्रोजेक्टेड वैकेंसीज आपकी यहाँ पे रहने वाली हैं 860 यहाँ पे टोटल वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें 18 इयर्स जो रहेगी मिनिमम एज रहेगी, मैक्सिमम यहाँ पे 25 इयर्स दी गई है। उसमें आपकी 249 जो दी गई हैं एससी के लिए दी गई हैं पोस्ट, 180 पोस्ट ओबीसी के लिए रहेंगी, 86 ईडब्ल्यूएस के लिए रहेंगी, 345 यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी के लिए रहेंगी। जो वॉचमैन की पोस्ट रहेगी इसके लिए सैलरी आपको तेईस तीन सौ से लेके चौंसठ हजार तक आपको दी जाएगी। बाकी पीडब्ल्यूडी के लिए 4% का रिजर्वेशन दिए गए हैं, जो कि आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। उसके अलावा बात करें नंबर ऑफ वैकेंसीज की, ये आपकी यहाँ पे जो है वो आपकी एजेंसीज एफसीआई के द्वारा यहाँ पे निकाली गई हैं। उसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि यहाँ पे आपकी पर्सन विद डिसेबिलिटीज वाले हैं उनके लिए जो यहाँ पे रिजर्वेशन रहेंगी वो सारी आपको यहाँ पे दी गई हैं। बाकी उसके अलावा यहाँ पे जो आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगी गई है वॉचमैन की पोस्ट के लिए, वो आपकी एट आपकी यहाँ पे पास होनी चाहिए। मिडिल स्टैंडर्ड अगर आपने पास कर रखा है, मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी एट्थ यहाँ पे मांगी गई है। उसके अलावा यहाँ पे जो नेक्स्ट पोस्ट रहेगी एक्स कॉन्ट्रेक्चुअल सिक्योरिटी गार्ड की रहेगी, जिसके लिए फिफ्थ अगर आप पास हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। काफी अच्छी यहाँ पे वैकेंसीज रहने वाली हैं, जिसके लिए एट्थ फिफ्थ वाले अप्लाई कर सकते हैं। बाकी रिजर्वेशन एंड रिलैक्सेशन आपको यहाँ पे दी गई हैं, जो कि आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। उसके अलावा अदर हम यहाँ पे बात करें एक्सप्लेनेशन की, तो यहाँ पे डिटेल में आपको प्रोवाइड की गई हैं। आपको ये ऑफिशियल नोटिस मेरे टेलीग्राम ग्रुप जी के वाई दिनेश सर पे मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो रहेगा कॉन्ट्रेक्चुअल सिक्योरिटी गार्ड की पोस्ट के लिए मिनिमम एज यहाँ पे दी गई है, जो कि आपकी 54 इयर्स रहेगी। एंड यहाँ पे मिनिमम एज 54 इयर्स रहेगी, जिसका कि 31/5/2022 तक आपकी यहाँ पे होनी चाहिए। उसके अलावा अदर हम यहाँ पे बात करें जो भी गाइडलाइंस रहेंगी पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज वालों के लिए, वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड की गई हैं।
सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें, सिलेक्शन प्रोसेस जो रहेगा पैटर्न ऑफ रिटन एग्जाम आपका यहाँ पे रहेगा। रिटन एग्जाम के बेसिस पे सिलेक्शन की जाएगी, जिसमें रिटन एग्जामिनेशन पेपर जो आपका लिए जाएगा वो आपका 90 मिनट्स का रहेगा एंड 120 आपके यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, जो कि general knowledge, current affair, reasoning, उसके अलावा इंग्लिश लैंग्वेज, न्यूमेरिकल एबिलिटी से पूछे जाएंगे। पेपर टू जो रहेगा पैटर्न ऑफ रिटन टेस्ट के लिए, जो कि आपका एक्स कॉन्ट्रेक्चुअल सिक्योरिटी गार्ड के लिए रहेगा, यहाँ पे भी आपका रिटन टेस्ट लिया जाएगा, 90 मिनट्स का रहेगा। यहाँ पे भी 120 क्वेश्चंस रहेंगे जो कि आपके test of the ability to candidates के आपके यहाँ पे पूछे जाएंगे, जिसमें कि आपकी बेसिक इंग्लिश रहेगी, स्पेलिंग करेक्शंस रहेंगे, पार्ट ऑफ स्पीच रहेगी, जनरल नॉलेज रहेगा, मल्टीप्लिकेशन रहेगी, डिवाइडेशन रहेगी, एडिशन, सब्सट्रैक्शन, उसके अलावा यहाँ पे न्यूमेरिकल स्किल्स रहेंगे। ये सारा आपको यहाँ पे syllabus दिया गया है जो कि आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। उसके अलावा कंबाइंड मेरिट लिस्ट आपकी बनाई जाएगी, जो कि आपकी बेसिस ऑफ आपके स्कोर पे रहेगी and marks obtained by the आपके कैंडिडेट, जो भी आपने टेस्ट यहाँ पे दिया है उसके ऊपर आपका कितने मार्क्स यहाँ पे आए हैं। उसके अलावा बात करें यहाँ पे ऑल क्वेश्चंस का आपको वन मार्क्स दिए जाएगा, कोई भी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं रहेगी। पेपर जो रहेगा रिटन टेस्ट आपका बाई लैंग्वेज रहेगा, ट्राई लैंग्वेज यहाँ पे रहने वाला है, इंग्लिश, हिंदी एंड पंजाबी में आपका यहाँ पे पेपर रहेगा। पैटर्न की बात करें तो पैटर्न आपका यहाँ पे रहेगा फिजिकल आपका एंड्योरेंस टेस्ट के लिए, जो कि आपका फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट यहाँ पे लिया जाएगा। रनिंग यहाँ पे रहेगी मेल कैंडिडेट के लिए 1000 मीटर रहेगी डिस्टेंस की एंड फीमेल के लिए 800 मीटर रहेगी। 18 से 30 तक एज रहेगी, तो 30 सेकंड में आपको ये करनी पड़ेगी। फीमेल के लिए 255 सेकंड दिए गए हैं एंड 30 से 35 ईयर्स के जो कैंडिडेट रहेंगे उनके लिए 370 रहेगी एंड बाकी आपकी जो रहेगी वो आपकी फीमेल कैंडिडेट के लिए थ्री थ्री हंड्रेड सेकेंड्स रहेंगे। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी यहाँ पर आपको दी गई हैं वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अदर यहाँ पे बात करें लॉन्ग जंप की, जो लॉन्ग जंप रहेगा उसमें थ्री अटैम्प्ट आपको दिए जाएंगे। मेल कैंडिडेट के लिए वो आपका यहाँ पे रहेगा 3.95 मीटर, जो कि 18 से 30 ईयर्स वाले हैं एंड 2.74 मीटर रहेगा फीमेल कैंडिडेट के लिए। बाकी आप अपनी एज के हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं। हाई जंप की बात करें, हाई जंप यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए रहेगा 1.14 मीटर एंड फीमेल कैंडिडेट के लिए 0.90 मीटर रहेगा 18 से 30 की एज वालों के लिए। बाकी अदर जो भी यहाँ पे एज वाले हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं। मैक्सिमम जो एज रहती है वो 18 से 13 एज वाले ज़्यादा अप्लाई करते हैं, तो उनके लिए यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है। बाकी 30 से ऊपर वाला कोई अप्लाई कर रहा है तो वो आप अपना यहाँ से देख सकते हैं। बात करें एप्लीकेशन फ़ीस की, तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे टू फिफ्टी रुपीज़ रहेगी, जो कि आपकी जनरल कैटेगरी के लिए रहेगी। उसके अलावा यहाँ पे S C, S T, P W D candidates के लिए, सर्विस डिफेंस पर्सन्स के लिए, एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे कोई भी फीस नहीं रहेगी। बात करें यहाँ पे फीस को कैसे पेमेंट करना है, तो पेमेंट आपको यहाँ पे डेबिट कार्ड के थ्रू, क्रेडिट कार्ड के थ्रू भी आप कर सकते हैं। उसके अलावा आप जो है वो ई चालान के द्वारा भी यहाँ पे कर सकते हैं। एस बी आई का ई चालान भी आप यहाँ पे देख सकते हैं।
दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस इसकी लास्ट डेट रहेगी। उसके अलावा आपको कॉल लेटर कहाँ से डाउनलोड करना है तो इसके लिए आपको यहाँ पे Official Website दी गई है, इनकी Official Website पर भी आपको मिल जाएंगी। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, डायरेक्टली वहां से जाके भी आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करें filling up of the application form के लिए, तो यहाँ पे टू स्टेप दिए गए हैं जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके द्वारा आपको फॉर्म को फिलअप करना है, जो कि सारा डिटेल में आपको यहाँ पे दिया गया है। आपको मैं एक लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, डायरेक्टली वहां से जाके भी फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अदर डिटेल की बात करें, सारी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। ये ऑफिशियल नोटिस आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप जीके बाय दिनेश सर पे मिल जाएगा। टेंटेटिव शेड्यूल की बात करें डेट की, तो यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन जो स्टार्ट रहेगी ग्यारह दस दो हज़ार इक्कीस से आपकी स्टार्ट रहेगी एंड यहाँ पे क्लोजिंग डेट जो रहेगी दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक रहेगी एप्लीकेशन फीस की। आप यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट डेट आपकी जो रहेगी दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस रहेगी। अवेलेबिलिटी ऑफ आपके एडमिट कार्ड के लिए आपकी फिफ्टीन डेज रहेगी prior of the announcement of the date of examination की। डेट ऑफ रिटन टेस्ट जो यहाँ पे रहेगा वो आपको अनाउंस कर दिया जाएगा इनकी Official Website पर, आप इनकी Official Website पर जाकर चेक कर सकते हैं। बाकी एप्लीकेशन फीस आप जो है वो लास्ट डेट जो उसकी रहेगी दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस रहेगी। आप यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग के through, debit card, credit card के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं। बाकी अदर डिटेल के लिए आप इनकी Official Website पर विजिट कर सकते हैं। सारे फॉर्मेट्स आपको यहाँ पे दिए गए हैं, जो भी फॉर्मेट्स यहाँ पे रहने वाले हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, और आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती हैं इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.